बच्चों आज हम लोग पढ़ेंगे Chapter 1 Number System की सेकेंड एक्सरसाइज। सेकेंड एक्सरसाइज का पहला क्वेश्चन दिया हुआ है। क्वेश्चन में बोला गया state whether the following statement are true और फॉल्स। इसमें भी क्या करना है, ट्रू और या फॉल्स जो है बताना है। तो फर्स्ट है every irrational number is a real number. Question में क्या कहा गया है कि जितने भी इरेशनल नंबर हैं वो क्या होते हैं, रियल नंबर होते हैं। तो बच्चों इसके पहले वाले वीडियो में हमने देखा ही था कि जितने भी रियल नंबर हैं जो भी वो सारे उसमें इरेशनल, रेशनल, प्राइम सब आते हैं। रियल नंबर मतलब वास्तविक संख्याएं, वास्तविक संख्याओं में सब कुछ आ जाता है। उसमें रेशनल भी आएंगे, इरेशनल भी आएंगे, प्राइम भी आएंगे, इवन भी आएंगे, ऑड भी आएंगे, नेचुरल भी आएंगे, होल नंबर भी आएंगे। तो सब क्या आएंगे, रियल नंबर में। इंटीजर्स भी इसी में आएंगे, ठीक है। तो ये क्या है, ये हमारा ट्रू है क्योंकि इरेशनल नंबर भी रियल नंबर में आते हैं। तो यहां पर एक स्टेटमेंट लिख देंगे, since collection of collection of real number is made up of rational and irrational, rational and irrational. कहने का क्या मतलब है कि रेशनल और इरेशनल ये जो भी हैं वो रियल नंबर से ही बनते हैं या रियल नंबर में ही है। इसके बाद इसका सेकंड क्वेश्चन है, कह रहे every point on the number line, number line पर हर एक पॉइंट पर is of the form under root m. कह रहे वहां पर अंडर रूट एम की फॉर्म में होता है, where m is natural form, natural number. M क्या है यहाँ पर बोला गया नेचुरल नंबर। तो बच्चों अगर हम नंबर लाइन की बात करें तो नंबर लाइन पर जीरो भी होता है और यहाँ पर शो करते हैं। अगर नंबर लाइन की बात करें तो हमें क्या मिलेगा, जीरो भी होता है, वन भी होता है, टू भी होता है, थ्री भी होता है, माइनस वन भी होता है, माइनस टू भी होता है, माइनस थ्री भी होता है। तो बच्चों इसमें बोला गया नेचुरल नंबर साथ में, तो नेचुरल नंबर तो सिर्फ one two three four five six यही होंगे, लेकिन उन्होंने कहा हर एक पॉइंट पर, नंबर लाइन की हर एक पॉइंट पर किस फॉर्म में होना चाहिए, अंडर रूट एम फॉर्म में होना चाहिए। तो इधर के तो हम कह सकते हैं कि under root one under root two की फॉर्म में मिल जाएंगे, लेकिन बच्चों माइनस टू माइनस थ्री ये तो अंडर रूट एम की फॉर्म में नहीं हो सकते ना।
क्यों? क्योंकि अगर ये माइनस की फॉर्म में हो जाएंगे तब तो ये इमेजिनरी नंबर हो जाएंगे, तो ये हमारा क्या हो जाएगा, ये हमारा फॉल्स हो जाएगा। इसमें क्या लेंगे, फॉल्स। और यहां पर साफ साफ ये लिख सकते हैं कि no negative number, no negative number can be, can be square root of any natural number, any natural number, कि कोई भी निगेटिव नंबर का स्क्वायर रूट नहीं होता नेचुरल नंबर में, ठीक है। तो इस तरीके से ये क्वेश्चन हो जाएगा। इसके बाद लास्ट इसका दिया हुआ है, लास्ट है every real number is an irrational number. क्या कहा गया है कि जितने भी रियल नंबर होते हैं वो सारे के सारे इरेशनल होते हैं। तो बच्चों अगर प-, पहले क्वेश्चन में क्या था कि every irrational number is real number, ये ट्रू था। अब इसमें उल्टा कर दिया कि जितने भी रियल नंबर होते हैं वो सारे इरेशनल होते हैं। तो बच्चों रियल नंबर में तो 1 2 3 4 ये सब आते हैं ना, 0, मतलब जितनी भी संख्याएं हैं, माइनस की संख्या हो, रेशनल हो, इरेशनल हो, सब कुछ इसमें आता है। और इन्होंने रियल नंबर को बोला कि सब इरेशनल है, तो ये तो फॉल्स हो गया। तो ये क्वेश्चन क्या होगा, फॉल्स होगा। यहाँ पर लिख सकते हैं फॉर एग्जाम्पल, अगर हम एग्जाम्पल के तौर पर देखना चाहें कि 1 है या 2 है या 3 है, 1 को ना लेकर 2 या 3 ले सकते हैं। ये क्या है हमारे, ये तो इरेशनल नंबर है ना, 1 को भी ले सकते हैं, इरेशनल नंबर है ना। लेकिन ये तो क्या है, रियल तो है लेकिन इरेशनल है, ठीक है। तो इस तरीके से ये क्वेश्चन भी हो जाएगा। बच्चों इसके बाद सेकंड क्वेश्चन दिया हुआ है, कह रहे हैं are the square roots of all positive integers irrational, if not give an example of the square root of the number that is an irrational number. Question में क्या कह रहे हैं कि are the square root, square root किसके, ऑल पॉजिटिव इंटीजर्स, मतलब जितने भी पॉजिटिव इंटीजर्स हैं उनका स्क्वायर रूट क्या इरेशनल होता है, उन्होंने ये पूछा है। अच्छा, स्क्वायर रूट किसका, पॉजिटिव इंटीजर, पॉजिटिव इंटीजर का मतलब 1 2 3 4 5, अगर ये हम नंबर लें, ये कौन से हैं, पॉजिटिव इंटीजर्स ही तो हैं। तो अगर इनका हम स्क्वायर रूट निकालें, जैसे हम अंडर रूट 2 का स्क्वायर रूट करें, अंडर रूट 3 का स्क्वायर रूट करें या अंडर रूट 5 का स्क्वायर रूट करें, तो इनका स्क्वायर रूट तो हो रहा है। इसका मतलब ये क्या है, ये हमारे इर, ये हमारे क्या है, ये इरेशनल नंबर तो है। लेकिन अगर यहाँ पर हम 4 की बात करें, तो ये तो टू हो जाएगा, और टू तो हमारा क्या होता है, रेशनल नंबर होता है, इसको हम टू अपॉन वन की फॉर्म में लिख सकते हैं, तो ये तो रेशनल नंबर हो गया ना। तो ये क्वेश्चन क्या कह रहा था कि are the square roots of of all positive integers irrational. तो ये क्या हो जाएगा इसका आंसर, नो, कि जितने भी स्क्वायर रूट होते हैं कौन से पॉजिटिव इंटीजर्स के अगर स्क्वायर रूट निकालेंगे तो वो इरेशनल नहीं हो सकते। क्यों? क्योंकि उसमें से एक ऐसा भी नंबर आएगा जिसके हम स्क्वायर रूट निकाल सकते हैं। ठीक है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, नो हो जाएगा। और एग्जाम्पल के लिए हम यही कह सकते हैं कि अगर अंडर रूट फोर है तो उसका टू अपॉन वन भी हम लिख सकते हैं, और टू अपॉन वन क्या है हमारा, एक रेशनल नंबर है। बच्चों इसके बाद थर्ड क्वेश्चन दिया हुआ है, so how under root five can be represented on the number line. Number line पर शो करने वाले कुछ क्वेश्चन है। तो इससे पहले एक दो एग्जाम्पल यहाँ दिए हुए हैं, एक तो अंडर रूट टू को नंबर लाइन पर शो करना है और एक एग्जाम्पल दिया है अंडर रूट थ्री को नंबर लाइन पर शो करना है। तो इन दो क्वेश्चंस को हम पहले देखेंगे, उसके बाद में अंडर रूट फाइव को हम देखेंगे। ठीक है, तो थर्ड क्या दिया है, locate under root two on the number line. तो बच्चों ऐसे क्वेश्चंस को नंबर लाइन पर जिनको शो करना है, तो ऐसे क्वेश्चंस के लिए सबसे पहले तो हम क्या करेंगे, एक थ्योरम है उसे पढ़ेंगे, और वो थ्योरम क्या होती है तो ध्यान से देखना, बहुत ही ज़रूरी है। वो थ्योरम जो है टेंथ में भी उसका यूज होगा। तो सबसे पहले इसमें आएगी पाइथागोरस थ्योरम। पाइथागोरस थ्योरम, आखिर ये थ्योरम होती क्या है? देखो बच्चों, पाइथागोरस थ्योरम जो होती है वो ट्राइंगल पर अप्लाई होती है। कौन सा ट्राइंगल? 90 डिग्री वाला जो होता है, राइट एंगल ट्राइंगल। यहाँ पर ये राइट एंगल है, ठीक है। अब इसमें पाइथागोरस थ्योरम अप्लाई होती है। अब देखो जो इसमें सबसे बड़ी साइड होती है इसको हम बोलते हैं हाइपोटेनस, हाइपोटेनस। और ये जो सामने वाली साइड दिख रही है इसको बोलते हैं परपेंडिकुलर, और जो नीचे ये साइड दिख रहा है इसको बोलते हैं बेस। तो इसका फॉर्मूला क्या होता है, जैसे हाइपोटेनस का हम h कंसीडर कर लेंगे, बेस का b कंसीडर कर लेंगे और परपेंडिकुलर का p कंसीडर कर लेंगे। तो हाइपोटेनस का स्क्वायर इक्वल्स टू परपेंडिकुलर का स्क्वायर प्लस बेस का स्क्वायर, यही है हमारी पाइथागोरस थ्योरम। इसी को अप्लाई करके इन क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। तो देखो इधर स्क्वायर लगा है ना, तो अगर इस स्क्वायर को मैं इधर भेज दूं तो रूट आ जाएगा, तो परपेंडिकुलर का स्क्वायर प्लस बेस इसका स्क्वायर लिख सकते हैं। अब इस थ्योरम से हम इन क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। ठीक है, पहला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन में क्या था, कह रहे थे अंडर रूट टू को क्या करो, नंबर लाइन पर शो करो। देखो बच्चों, इस अंडर रूट टू को हम इस तरीके से लिख सकते हैं, जैसे अंडर रूट टू को हम ऐसे भी तो लिख सकते हैं वन प्लस वन, ठीक है, वन प्लस वन करके लिख सकते हैं। अब यहाँ पर देखो क्या लिखा है, अंडर रूट टू है ना, इस अंडर रूट टू को हम एच कंसीडर कर लेंगे, क्या, हाइपोटेनस, सबसे बड़ी वाली side, equals to under root, इस वन का अगर मैं स्क्वायर कर दूं तो कुछ फर्क आया नहीं ना, वन का स्क्वायर क्या होता है, वन ही होता है। तो इसको परपेंडिकुलर बोल सकते हैं, मतलब पी का स्क्वायर, और प्लस इस वन को हम बेस बोल सकते हैं, मतलब बी का स्क्वायर। तो यहाँ पर हाइपोटेनस की वैल्यू कितनी दिख रही है, हाइपोटेनस की वैल्यू दिख रही है अंडर रूट टू। परपेंडिकुलर की वैल्यू कितनी दिख रही है, परपेंडिकुलर की वैल्यू दिख रही है वन, और बेस की वैल्यू कितनी दिख रही है, बेस की वैल्यू भी हमें दिख रही है वन। अब इनको हम नंबर लाइन पर शो करेंगे, देखते हैं कैसे शो करेंगे। सबसे पहले तो हम एक नंबर लाइन बनाएंगे, जैसे हमने एक एक ये लाइन ड्रॉ कर ली, ठीक है। अब इस पर कुछ पॉइंट दे देते हैं, कुछ डिस्टेंस के पॉइंट देते हैं, जैसे कि यहाँ है हमारा वन, ये टू, ये थ्री, ये फोर, ये फाइव, ये सिक्स, ये सेवन, ये एट, ये नाइन, ये टेन, इस तरीके से हम शो कर लेंगे। देखो नंबर लाइन है, नंबर लाइन पर क्या होता है, ये कहीं पर एक जीरो कंसीडर कर लो, जैसे हमने जीरो यहाँ पर कंसीडर कर लिया। इस इधर क्या होता है, माइनस वन होता है, माइनस टू होता है, माइनस थ्री होता है, माइनस फोर, और इधर positive value one two three four five six, इस तरीके से। तो देखो बच्चों, हमें क्या करना है, हमें शो करना है इस नंबर लाइन पर अंडर रूट टू, तो निगेटिव तो वैल्यू हो नहीं सकती, तो हम क्या करेंगे, इस जीरो से स्टार्ट करेंगे। जीरो से कितनी डिस्टेंस होनी चाहिए, देखो ये ट्रायंगल दिख रहा है ना, तो बेस कितना है वन, मतलब बेस की वैल्यू कितनी है वन, परपेंडिकुलर की वैल्यू कितनी है वन, हाइपोटेनस कितना है अंडर रूट टू, तो बेस मतलब नीचे की वैल्यू, तो जीरो से लेंगे और वन कहाँ तक है, यहाँ तक है ना, तो यहाँ से लेकर यहाँ तक तो पता चल गया। अब क्या करना है, परपेंडिकुलर कितना दिख रहा है, वन दिख रहा है ना, तो हम क्या करेंगे, इस वन पर परपेंडिकुलर बनाएंगे। परपेंडिकुलर बनाने के लिए हम लोग क्या करते थे, परपेंडिकुलर बनाने के लिए एक इस तरीके से आर्क हम सबसे पहले लगाते हैं। आर्क लगाने के बाद में हम इसका बाइसेक्ट करते हैं, जैसे एक आर्क यहाँ पर लगाया और एक आर्क हमने यहाँ पर लगाया। अब इन दोनों को बाइसेक्ट करेंगे तो इस पॉइंट पर रखो और एक आर्क इधर लगा दो, और इस पॉइंट पर रखकर एक आर्क, सॉरी, इस पॉइंट पर रख के एक आर्क इधर लगा दो। अब जहां पर ये कट हो रहा है ना, इसको इससे मैच कर दो।
तो इसको जब हम इसे मैच कर देंगे तो ये हमारा हो गया परपेंडिकुलर, ठीक है। ये जो वैल्यू होगी इस एंगल की, ये कितनी होगी, 90 डिग्री होगी। अब क्या करना है, अब देखो ये ये हमारा क्या था, बेस था ना एक सेंटीमीटर का। अब देखो ऊपर की तरफ कितनी चाहिए डिस्टेंस, परपेंडिकुलर भी तो एक सेंटीमीटर ही चाहिए ना, तो हम परपेंडिकुलर ऊपर की तरफ लेंगे कितना, एक सेंटीमीटर। तो स्केल में मेजर कर लेंगे, स्केल में मेजर करेंगे एक सेंटीमीटर कहाँ पर कट हो रहा है, तो कहीं यहाँ पर होगा, ठीक है, यहाँ पर कट हो रहा है। अब ये जो पॉइंट कट हो रहा है ना, इसको हम इस जीरो से मिला देंगे, इस जीरो से हम मैच कर देंगे, ठीक है। ये जो आई है ना, ये हमारा हाइपोटेनस जो दिख रहा है, यही हमारी अंडर रूट टू वैल्यू होगी। लेकिन हमें तो नंबर लाइन पर शो करना है, ना कि यहाँ पर शो करना है। तो हम क्या करेंगे, इस रूट टू को इस नंबर लाइन पर शो करेंगे। कैसे शो करेंगे, देखो अब क्या करना है, अब इसको यहाँ पर रख लो और जितनी डिस्टेंस है इसे मेजर कर लो। ये हमने मेजर कर ली और यही आर्क जो है आप इधर लगा लो आगे, जहां पर ये कट कर रहा है यही हमारा अंडर रूट टू होगा। ये जो पॉइंट कट हो रहा है यही हमारा क्या है, अंडर रूट टू बोला जाएगा, ये वाला पॉइंट, ठीक है, यही हमारा आंसर। तो अंडर रूट टू को हमने नंबर लाइन पर इस तरीके से शो कर लिया। यहां से लेकर यहां तक की ये डिस्टेंस कितनी होगी, अंडर रूट टू होगी। तो इस तरीके से ये क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएगा। इसके बाद बच्चों फोर्थ एग्जाम्पल दिया हुआ है, कहना है locate root three on the number line. अब इस बार क्या करना है, अंडर रूट थ्री को नंबर लाइन पर शो करना है। कैसे करेंगे, सबसे पहले तो क्या करना होता है, पाइथागोरस थ्योरम अप्लाई करते हैं। तो Pythagoras theorem under root three पर कैसे अप्लाई करेंगे देखते हैं। अंडर रूट थ्री को हम लोग लिख सकते हैं अंडर रूट वन प्लस टू, ठीक है। इसको इस तरीके से भी तो लिख सकते हैं, वन को वन का स्क्वायर कर दो और ये जो टू लिखा हुआ है इसको हम अंडर रूट टू का स्क्वायर कर सकते हैं। इधर क्या है, ये हाइपोटेनस ही अगर कंसीडर कर लें तो हाइपोटेनस इक्वल्स टू, यहाँ पर इसको अंडर रूट थ्री ही रहने देना, ठीक है। इसको हाइपोटेनस कंसीडर कर लें और यहाँ जो अंडर रूट में दिया है तो ये हमारा हो गया पी स्क्वायर और ये हो गया हमारा बी स्क्वायर। तो हाइपोटेनस की वैल्यू यहाँ से कितनी मिल रही है, अंडर रूट थ्री, परपेंडिकुलर की वैल्यू वन और बेस की value under root two. Base कितना होगा, अंडर रूट टू होगा, ठीक है। देखते हैं इस क्वेश्चन को कैसे किया जाएगा। तो सबसे पहले एक लाइन ड्रॉ करेंगे हम लोग, ये लाइन हमने ड्रॉ कर ली। इसके बाद में इसके एक एक सेंटीमीटर के पार्ट कर देंगे।
ठीक है, इतने ही पार्ट की ज़रूरत है। जैसे एक पार्ट ये हमारा हुआ, एक यहाँ पर हुआ, एक यहाँ पर हुआ, यहाँ पर हो गया और यहाँ पर हो गया। ठीक, इसको हम क्या करेंगे, कुछ भी कंसीडर, ये नंबर लाइन है, इधर की वैल्यू अगर हम यहाँ जीरो कंसीडर कर रहे हैं तो इधर की वैल्यू निगेटिव की होंगी और इधर की पॉजिटिव की होंगी। ठीक है, ये हमारा यहाँ पर जीरो है, वन टू थ्री फोर इस तरीके से दिया हुआ है। इसके बाद क्या करना होगा, देखो यहाँ पर दिया है परपेंडिकुलर वन है और बेस कितना है, अंडर रूट टू है। तो हमें क्या करना होगा, सबसे पहले तो अंडर रूट टू देखना होगा कि कैसे होगा। तो अंडर रूट टू इसके पहले अभी हमने सीखा ही, तो पहले हम अंडर रूट टू को यहाँ ड्रॉ करेंगे। तो अंडर रूट टू ड्रॉ करने के लिए हमने क्या किया था, ये जो वन दिख रहा है यहाँ पर एक हमने आर्क लगाया था, तो इस तरीके से एक आर्क हम लगा लेंगे। ठीक है, इसके बाद में क्या करना है, इसको बाइसेक्ट करना है। तो हम यहाँ पर दो कट लगाएंगे और इसी डिस्टेंस से एक ऊपर भी कट लगा लेंगे। और ये जो ऊपर कट लगा हुआ है, यहाँ ये जो पॉइंट दिख रहा है इससे इधर एक कट लगा लेंगे। ठीक है, अब जो ये पॉइंट मिला है, ये कट वाला पॉइंट मिल रहा है, हम क्या करेंगे, जो इंटरसेक्टिंग पॉइंट है इसको इस वन से मैच कर देंगे इस तरीके से। ठीक है, मैच कर देने के बाद में हमने क्या किया था, ऊपर एक सेंटीमीटर की डिस्टेंस हमने ले ली थी, तो एक सेंटीमीटर की डिस्टेंस ले लेंगे। अब एक सेंटीमीटर की डिस्टेंस यहाँ पर इस पॉइंट को हमने वन से मैच कर दिया था। ठीक है, जो ये वैल्यू आई, ये जो लाइन है, ये हाइपोटेनस या इसको क्या बोलेंगे, अंडर रूट टू, यही तो अंडर रूट टू की वैल्यू आई थी। अब देखो अंडर रूट टू बन गया, हमें बेस कितना चाहिए था, अंडर रूट टू चाहिए था ना, तो बेस हमें क्या मिल रहा है, अंडर रूट टू मिल रहा है। अब देखो हमें ट्राइंगल बनाना है जिसमें परपेंडिकुलर कितना होना चाहिए, वन, बेस होना चाहिए अंडर रूट टू और हाइपोटेनस अंडर रूट थ्री। तो ये हमारा बेस है, तो इसके ऊपर क्या करना होगा, एक परपेंडिकुलर डालना होगा। तो हम इस पर भी एक परपेंडिकुलर डालेंगे, तो इस पॉइंट पर हम रखेंगे और एक आर्क ऐसे ही हम लगा लेंगे। अब क्या करना है, इस आर्क का बाइसेक्ट करना है, तो एक कट यहाँ पर और एक कट यहाँ पर, ठीक है। और इसी पॉइंट से एक ऊपर कट लगा लेंगे इस तरीके से। उसके बाद में जो नेक्स्ट ये पॉइंट आया था ना, इससे भी ये क्या करेंगे, इस जो ये जो आर्क अभी हमने कट किया था, ये जो आर्क हमने लगाया था, इसको कट कर लें कट कर लेंगे, ठीक है। जहाँ भी ये कट हो रहा है इस पॉइंट को इस पॉइंट से मैच कर दो। तो इस पॉइंट को इस पॉइंट से जब मैच करेंगे तो कुछ इस तरीके से एक लाइन आ जाएगी। अब ये जो लाइन आई है इस पर हमें कितना परपेंडिकुलर चाहिए, देखो बेस कितना दिख रहा है अंडर रूट टू, इसके ऊपर परपेंडिकुलर कितना चाहिए, एक सेंटीमीटर। तो एक सेंटीमीटर की डिस्टेंस यहाँ से हम ले लेंगे, ये रही। तो जो ये कट पॉइंट आ रहा है ना, इसको अब जीरो से मैच कर देंगे, ठीक है। अब ये जो डिस्टेंस मिली है ना, यही हमारा क्या है, अंडर रूट थ्री। ये जो डिस्टेंस मिली है कौन सी, ये वाली, यही है हमारी अंडर रूट थ्री की वैल्यू। लेकिन हमें इधर थोड़ी ना शो करना, हमें तो अंडर रूट थ्री कहाँ शो करना है, नंबर लाइन पर शो करना है। तो क्या करेंगे, इस डिस्टेंस को मेजर कर लेंगे, डिस्टेंस को मेजर कर लेंगे, ठीक है। और यही डिस्टेंस इधर नंबर लाइन पर एक यहाँ पर कट कर लेंगे, ठीक है। ये जो पॉइंट आया कट वाला, यही हमारा पॉइंट क्या है, अंडर रूट थ्री। तो इस तरीके से ये क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। या इसको आर्क के टाइप में भी दिखा सकते हैं, जैसे ये पॉइंट था तो इसको हम थोड़ा थोड़ा आर्क टाइप में भी दिखा सकते हैं, जैसे यहाँ थोड़े थोड़े आर्क टाइप में दिखा सकते हैं, इस तरीके से आर्क लगाकर। तो इस तरीके से ये क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएगा। ये जो पॉइंट होगा ये रूट थ्री की वैल्यू होगी। इसके बाद एक्सरसाइज का थर्ड क्वेश्चन है, उसमें कहा गया है show how root five can be represented on the number line. Under root five को क्या करना है, हमें नंबर लाइन पर शो करके दिखाना है, ठीक है। देखते हैं कैसे करेंगे। सबसे पहले तो अंडर रूट फाइव पर हम पाइथागोरस थ्योरम अप्लाई करें तो कैसे करेंगे। तो इस रूट फाइव को हम लोग कुछ इस तरीके से लिख सकते हैं, वन प्लस फोर। इसके बाद में इसी रूट फाइव को इस वन को क्या कर सकते हैं, वन का स्क्वायर, इस फोर को क्या कर सकते हैं, टू का स्क्वायर कर सकते हैं। तो अगर हम पाइथागोरस थ्योरम अप्लाई करेंगे, मतलब hypotenuse equals to under root perpendicular का स्क्वायर प्लस बेस का स्क्वायर। तो हाइपोटेनस की वैल्यू कितनी दिख रही है, अंडर रूट फाइव, परपेंडिकुलर की वैल्यू कितनी दिख रही है, वन, और बेस की वैल्यू कितनी दिख रही है, टू, ठीक है। अब इसे नंबर लाइन पर ड्रॉ करते हैं, देखते हैं कैसे करेंगे। तो सबसे पहले क्या करना है, एक लाइन खींचनी है। सबसे पहले एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे, ठीक है, एक सेंटीमीटर के इसके पार्ट कर लेंगे, एक एक सेंटीमीटर के पार्ट कर लेंगे, ज़्यादा की ज़रूरत नहीं है, बस थोड़ा सा ही करना है। तो यहाँ पर अगर हम जीरो कंसीडर करें, यहाँ पर वन, यहाँ पर टू, थ्री, इस तरीके से। तो देखो जीरो के इधर अगर बढ़ेंगे तो निगेटिव वैल्यू स्टार्ट हो जाएंगे, इधर पॉजिटिव वैल्यू, क्योंकि नंबर लाइन हमें शो करनी है। तो नंबर लाइन पर होता क्या है, नंबर लाइन पर यही तो होता है कि अगर लेफ्ट साइड में बढ़ते जाएंगे तो क्या होगा, निगेटिव की वैल्यू स्टार्ट हो जाएंगी, इधर क्या होगा, माइनस वन माइनस टू ही तो होगा। ठीक है, तो हमें जीरो से बनाना है। तो देखो अब इसमें क्या बोला गया है, अगर इस ट्राइंगल को हम बनाएंगे, पाइथागोरस थ्योरम अप्लाई करनी है ना, अगर ट्राइंगल बनाएंगे तो बेस कितना होना चाहिए, टू सेंटीमीटर का होना चाहिए, परपेंडिकुलर वन होना चाहिए और हाइपोटेनस अंडर रूट फाइव। तो बेस कितना, टू सेंटीमीटर। तो हम क्या करेंगे, जीरो से टू सेंटीमीटर तक की डिस्टेंस ले लेंगे, ठीक है, और टू सेंटीमीटर पर क्या है, परपेंडिकुलर है, तो इस टू सेंटीमीटर पर एक परपेंडिकुलर बनाएंगे। ऐसे ही डिस्टेंस एक कवर कर लेंगे, ठीक है, और एक आर्क लगा लेंगे। आर्क लगाने के बाद में हमें क्या करना है, बाइसेक्ट करना है, तो एक कट यहाँ, एक कट यहाँ और एक कट ऊपर। अब इस पॉइंट से इस आर्क को कट कर लेंगे, जहाँ पर कट हो रहा है इसको टू से मैच कर देंगे, ठीक है। अब क्या करना है, देखो अब परपेंडिकुलर कितना, एक सेंटीमीटर का है, तो ऊपर एक सेंटीमीटर की डिस्टेंस ले लेंगे, एक सेंटीमीटर की डिस्टेंस लेकर एक कट लगा लेंगे। यहाँ पर ये जो पॉइंट है ना, यहाँ पर एक सेंटीमीटर हो रहा है, और इस पॉइंट को मैच कर देंगे जीरो से, ठीक है। अब ये जो लाइन मिल रही है ना, यही है हमारी अंडर रूट फाइव की वैल्यू। लेकिन हमें ऊपर थोड़ी ना शो करना है, हमें कहाँ शो करना है, हमें शो करना है नंबर लाइन पर। तो हम क्या करेंगे, इस पॉइंट पर रखेंगे, डिस्टेंस मेजर करेंगे, ठीक है, और डिस्टेंस मेजर करने के बाद में इसी डिस्टेंस को लेकर इसी डिस्टेंस को लेकर हम एक नीचे यहाँ पर कट कर लेंगे, ठीक है, इस तरीके से। तो ये जो कट पॉइंट आ रहा है, ये जो कट पॉइंट आया, यही हमारा क्या है, अंडर रूट फाइव वाला पॉइंट है, ठीक है। यहाँ पर टू है और यहाँ पर अंडर रूट फाइव वाला है, इधर थ्री है। तो इस तरीके से ये क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएगा।